डबल chocolate barfi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने डार्क चॉकलेट लिया है 100 ग्राम और इसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे और फिर इसको मेल्ट कर लेंगे डबल बॉयलर मेथड में। और साथ में हमें चाहिए पीनट यानी कि मूंगफली। ये मैंने 200 ग्राम भुना हुआ मूंगफली ले लिया है और इसे अभी हमें मिक्सिंग जार में डालना है और बिना पानी डाले इसे स्मूथली ग्राइंड करके निकाल लेना है। और इतना स्मूथ ये बनेगा, बस हल्का सा ये दरदरा सा रहता है। अब इसको एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और यहाँ पर हमारा चॉकलेट मेल्ट हो चुके हैं। इसे मैंने डबल बॉयलर मेथड में किया है, आप चाहो तो माइक्रोवेव में भी इसको मेल्ट कर सकते हो। तो ये काफ़ी गर्म है अभी, इसमें ऐड कर देंगे ये मिक्सी में ग्राइंड किया हुआ मूंगफली और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गर्म रहते ये काम करना है, अगर चॉकलेट ठंडा होने लगेंगे तो ये हार्ड बनते जाएंगे और मिक्सिंग का काम अच्छे से नहीं हो पाते हैं। चॉकलेट में हल्का सा तेल डालने से क्या होता है, barfi हमारा थोड़ा सा सॉफ्ट बनेंगे, चॉकलेट की तरह हार्ड नहीं बनेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद रूम टेम्परेचर में इसे हमें पूरी तरह से ठंडा कर लेना है। रूम टेम्परेचर में ठंडा करने से ये सेट हो जाएंगे लेकिन जमेंगे नहीं। तो पहले इसको रूम टेम्परेचर में ठंडा करके तैयार कर लेंगे। और फिर हमें जो करना है, उसी ट्रे पर थोड़ा सा बेकिंग शीट लगा देना है या फिर पार्चमेंट पेपर आप भी डाल सकते हो और उसके ऊपर इस चॉकलेट के मिक्सचर को हम डाल देंगे। ये पूरी तरह से ठंडा हो गए हैं लेकिन अभी भी सेट नहीं हुए हैं। तो एक स्पैचुला की मदद से इसको फैला देंगे और जितना मोटा आप रखना चाहते हो उतना ही मोटा आप इसको फैलाएं। बहुत ज़्यादा मोटा या फिर बहुत एकदम पापड़ की तरह पतला ना बनाएं तो इससे अच्छे नहीं बनते हैं। तो इसको फैलाने के बाद ये हमें चाहिए वाइट चॉकलेट। वाइट चॉकलेट को ऊपर से ऐसे ग्रेट करके डाल देंगे तो दो लेयर हमारा चॉकलेट का हो जाता है। एक तो डार्क चॉकलेट का बन गया और ऊपर से वाइट चॉकलेट। वाइट चॉकलेट आपको जैसी मर्जी है, जितना मर्जी है आप डाल सकते हो। और डालने के बाद एक शार्प नाइफ या फिर कोई भी कटोरी हो या फिर कोई भी चीज़ से आप इसको ऐसे टैप कर दें ताकि वाइट चॉकलेट इसके ऊपर स्टिक हो जाए। तो ऐसा करने के बाद इसे अभी हमें फ्रिज में जमाना है, कम से कम आधा से एक घंटा इसको रखना है और उसके बाद इसको निकाल के हम इसको शेप में काट लेंगे। ये अभी सेट हो गए हैं, बहुत हार्ड नहीं है और एकदम सॉफ्ट भी नहीं है। तो इसे मैंने डायमंड शेप में काट लिया है। आप चाहो तो आपकी मर्जी जैसे आप इसको काट सकते हो, रेक्टेंगुलर शेप में काट सकते हो या फिर स्क्वायर में भी इसको काट सकते हो। लेकिन डायमंड शेप में काटने से क्या होता है, ये एकदम काजू कतली की तरह दिखते हैं और दिखने में भी काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो इस वजह से मैं इसको ऐसे काट के तैयार कर लूँगी। और आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। रेसिपी अच्छी लगती हो तो अपने दोस्तों के साथ इस रेसिपी को ज़रूर शेयर कर दें और हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं। कोई भी दूसरा रेसिपी हो अगर आप देखना चाहते हो तो उसे भी मुझे ज़रूर बताएं। और चॉकलेट की काफ़ी सारी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप वो भी एक बार जाकर देख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं। और इसे आप स्टोर करके रख सकते हो, कम से कम दो से तीन महीना आप इसको फ्रिज में रख के स्टोर कर सकते हो और जब भी मन चाहे इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए हमारा chocolate barfi कितनी अच्छी तरह से बनके तैयार हो गए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।